Good morning India. दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, हमारे चैनल की कहानियाँ रोजाना सुनते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, अब इस प्यारी सी और इंटरेस्टिंग कहानी को शुरू करते हैं। कहानी शुरू करने से पहले एक आखिरी बात, इस कहानी को सुनते वक्त आप चाहो तो ईयरफोन या फिर हेडफोन का उपयोग कर सकते हैं। इससे इस कहानी की ऑडियो आपको पसंद आएगी जब आपके कानों तक पहुंचेगी। चलिए दोस्तों, अब इस प्यारी सी कहानी को और देर ना करते हुए शुरू करते हैं। मेरे मकान से आगे एक लड़की रहती। मेरे स्कूल आने जाने के रास्ते उसका घर के बाजू से ही जाता। मुझे उसे देखना बहुत अच्छा लगता। मैं हर वक्त उसके घर के सामने से यही सोचकर निकलता कि बस वो दिख जाए, और वो मुझे दिख भी जाती। कुछ समय के बाद तो ऐसा हो गया कि मेरे घर से निकलने के बाद वो खुद अपने घर से बाहर मिलने लगी। मैं बस उसे देखता और आगे बढ़ जाता। मेरे जाते ही वो अपने घर पे चली जाती। ये बात मैंने एक दो बार चेक भी की थी कि मेरे निकलने के बाद वो अंदर चली जाती। इसी तरह से मैं बचपन से उसे देखता आ रहा। बाद में मुझे किसी तरह से जानकारी हुई कि उसका नाम कल्पना था। उम्र बढ़ती गई और अब हम बड़े हो गए। मैं कल्पना के घर के पास से जाता तो वो हमेशा मेरी तरफ देखती थी। मैं उसके घर के आगे भी निकल जाता तो भी वो मुझे देखती रहती। मुझे उसके इस प्रकार की देखने की बात कुछ समझ में ना आती। फिर उन दिनों मेरा एक दूर का रिश्तेदार भाई कुछ दिन हमारे यहाँ छुट्टी के लिए आया था। कुछ दिन तक उसने भी मेरे साथ आते जाते समय कल्पना को नोटिस किया। फिर अकेले में मुझसे पूछा, भाई बात कहाँ तक पहुँची? मैंने उससे कहा, देख भाई, वो लड़की रोज देखती है, लेकिन मुझे ये पता नहीं कि वो रोज क्या देखती है। वो बोला, तू पागल है क्या? वो रोज तुझे ही देखती है तो वो तुझे पसंद करती होगी। भाई की बात सुनकर अब समझ में आ गया। उसके घर से थोड़ी दूर पर खेत है और थोड़ा और आगे एक पहाड़।
वहीं एक मंदिर, साल में 2-4 बार यूं कहिए तो जब भी मन करता वहाँ चला जाता। एक दिन मैं अकेले जा रहा था, तभी वो खेत के पास की सड़क पर दिखाई दी। वो अकेले थी और आस-पास भी कोई नहीं था। मैंने हिम्मत करके कल्पना से पूछा, कल्पना तुम हर रोज पलट कर क्या देखती हो? वो बोली, तुम्हारे अलावा कोई होता है वहाँ? मैं, नहीं तो तुम्हें ही देखूंगी। हाँ, पर तुम मुझे क्यों देखते हो? क्योंकि तुम मुझे पसंद हो। उसके इस तरह से बिंदास बात सुनकर मैं अचरज हुआ। फिर मैंने पूछा, तुम्हें पता है ये बात तुम्हारे घर वालों को पता चली तो? वो मेरे पास आई, मुझे देखी और एकदम से आगे कहा कि तुम्हें लगता है ये बात घर वालों से कहूँगी? मैं बोला नहीं। फिर हम दोनों एक दूसरे से कुछ बात करने लगे तो वो मुझे एक वीरान जगह ले गई। उधर बैठकर हम दोनों एक दूसरे के बारे में जानने लगे और काफ़ी देर तक हमारी बात हुई। फिर मेरा उसके घर के तरफ से जाना आना पड़ गया, उससे मिलना भी। हम दोनों जब भी मौका मिलता तो खेत या पेड़ के पीछे या झाड़ियों के पीछे जाते, कुछ देर समय भी बिताते। लेकिन उस समय तक भी मैं बहुत ही भोला भाला था। यूँ तो मेरी उम्र 20 साल थी। इसी तरह कुछ दिन बीत गए। फिर एक बार की बात है, सर्दियों का मौसम आ गया। एक दिन कल्पना ने मुझे कॉल किया और मुझसे कहा, 5 तारीख को घर के सब लोग रिश्तेदार की शादी में जा रहे हैं, तो मैं घर पे रहूँगी अकेले। मैंने कुछ बहाना बनाकर खुद का जाना टाल दिया। मैंने कहा अच्छा, पर तुम शादी में क्यों नहीं गई? उसने कहा तुम इतने बेवकूफ़ कैसे हो बुद्धू, मुझे तुमसे मिलना था इसीलिए। उसकी बातों से मैं कुछ कुछ समझा, वो शायद मेरे साथ थोड़ा वक्त बिताना चाहती थी, तो मैंने भी हाँ कह दिया। उसने मुझे 5 तारीख को अपने घर आने के लिए कहा। फिर देखते देखते वो दिन भी आ गया। मैं उस दिन उससे मिलने में काफ़ी इंटरेस्टेड था। 5 तारीख को हम दोनों उसके घर में मिले। उस दिन उसने एक बहुत ही खूबसूरत सी फिट सलवार सूट पहना था। घर के अंदर जाते ही हम दोनों एक दूसरे से बात करने लगे, एक दूसरे के आंखों ही आंखों में देखने लगे। और फिर उसने मुझे कहा I love you. मैंने भी उससे कहा I love you too Kalpana.
फिर हम दोनों काफ़ी देर बात किए। मुझे भी अभी घर जाने की कोई हड़बड़ी ना थी, क्योंकि मैं तो घर से ये कह के आया था कि अभी मैं लेट से घर आऊँगा, कॉलेज से कुछ बाहर जाना है। कॉलेज के बहाने मैं घर से निकला तो था, लेकिन मैं कॉलेज किया नहीं था। तो अभी मेरे पास 5-6 घंटे का समय था और प्रियंका के पास तो अभी करीब काफ़ी दिन समय था, 3-4 दिन। तो इसी तरह काफ़ी दिन यूं ही बीत गए। उस दिन के बाद भी मैं 3-4 दिन उसके घर गया और उसके साथ कुछ देर बात करता और फिर वापस आ जाता। ये सिलसिला चलता रहा। फिर उसके घर वाले आ गए तो उसका घर जाना बंद हो गया, लेकिन अब उससे मुलाकात की बहुत ही मन करता। तो हम दोनों फिर से कोई जगह जहां हम दोनों अकेले मिल जाए वहां पर रुक के घंटों बात करते। इसी तरह हमारा प्यार का ये सिलसिला चलता रहा। फिर हम दोनों ने अपने घर पर ये कहा कि बाहर पढ़ना है और हम दोनों बाहर पढ़ने के लिए आ गए। ऐसे में हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे पल बिताए। लेकिन उसकी शादी फिर कहीं और फिक्स हो गई और वो अपने घर वालों की मर्जी से शादी कर ली। आज भी बस उसकी याद ही आती है। ये कहानी उसकी याद में है। तो दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then bye bye, take care.